नमस्कार दोस्तों, आज हम आंकड़ों के प्रबंधन यानी डेटा हैंडलिंग पर कुछ चर्चा करेंगे। अपने दैनिक जीवन में आपने संख्याओं, आकृतियों, नामों इत्यादि से संबंधित अनेक प्रकार की सारणियाँ देखी होंगी। आपकी कक्षा में जब आपके शिक्षक एक रजिस्टर पर प्रतिदिन विद्यार्थियों की उपस्थिति अंकित करते हैं या प्रत्येक टेस्ट में उनके अंकों को अंकित करते हैं या फिर एक क्रिकेट मैच के बाद जो स्कोरबोर्ड होता है, यह तीनों ही सारणियों के उदाहरण हैं। ये सारणियाँ हमें आंकड़े उपलब्ध कराती हैं और इस विषय में हम इन्हीं आंकड़ों का प्रबंधन कैसे करते हैं, यह सीखेंगे। आज हम पहले आंकड़ों का अभिलेखन करना सीखेंगे, फिर उनका संगठन कैसे करते हैं यह जानेंगे, मिलान चिन्ह, चित्रालेख और दंड आलेख द्वारा आंकड़ों का निरूपण करना जानेंगे और फिर कुछ उदाहरण करना सीखेंगे। आइए अब एक ऐसी स्थिति देखते हैं जिसमें आपको आंकड़ों का अभिलेखन करने की आवश्यकता पड़ सकती है। मान लीजिए आपका स्कूल प्रत्येक विद्यार्थी को एक उपहार दे रहा है और उपहार चार ही रंगों में उपलब्ध है, लाल, नीला, हरा और पीला। इसके लिए उन्हें यह ज्ञात करना है कि कितने विद्यार्थियों को कौन सा रंग सबसे अधिक पसंद है। मान लीजिए यह कार्य आपको सौंपा गया है। अब ये आप कैसे कर सकते हैं? पहले आप ऐसा कुछ कर सकते हैं कि हर विद्यार्थी से उसका पसंदीदा रंग पूछते जाइए और उसकी एक सूची बना लीजिए, कुछ इस प्रकार। पर अब देखिए कि यदि शिक्षक को इससे हर रंग के कितने विद्यार्थी हैं यह ज्ञात करना हुआ, उसे हर रंग एक एक करके पढ़ना पड़ेगा, जिसमें काफी समय जाएगा। यह कार्य और सरल कैसे हो सकता है? आप ऐसा कुछ कर सकते हैं कि हर रंग से संबंधित एक चौकोर बना लीजिए और जैसे ही एक विद्यार्थी वह रंग चुने, उस चौकोर में एक गोला बना दीजिए। अब शिक्षक को हर रंग में कितने विद्यार्थी हैं यह ज्ञात करने के लिए सिर्फ उस चौकोर में कितने बिंदु हैं यह गिनना पड़ेगा। अब इन आंकड़ों को और सरल और अच्छी तरह प्रस्तुत करने के लिए आप एक सारणी बना सकते हैं, जिसमें आप पहले चारों रंग लिखिए और हर रंग में जितने विद्यार्थी हैं उसके नीचे उतने चिन्ह बनाएँ। जैसे पीले में यदि 12 विद्यार्थी हैं तो 12 चिन्ह ऐसे बनाए जाएँ। इसी प्रकार बाकी तीनों रंगों के भी चिन्ह बना लीजिए। इस प्रकार आपने खुद का काम तो आसान किया ही, साथ ही शिक्षक के लिए इन आंकड़ों को पढ़ना भी बहुत सरल हो गया।
यदि हम ध्यान दें तो आंकड़ों के इस प्रस्तुति में भी हमें प्रत्येक चिन्ह को अलग-अलग से गिनना पड़ रहा है। क्या यह कार्य और सरल बनाया जा सकता है? मान लीजिए हम चिन्हों के छोटे-छोटे समूह बना लें, जैसे पाँच चिन्हों का एक समूह और इन्हें एक साथ गिन लिया जाए, तो यह कार्य काफ़ी सरल हो जाएगा। यह कार्य करने के लिए हम इस प्रतीक का प्रयोग कर सकते हैं, यानी जो पांचवा चिन्ह है उसे तिरछी रेखा के रूप में लिखें और इस पूरे प्रतीक को एक बार में गिन लें और इसकी संख्या पाँच हो। इस चिन्ह को मिलान चिन्ह कहा जाता है। यानी यदि हमें ऐसा कुछ बना हुआ दिखे तो इसका अर्थ है पाँच जमा दो कुल मिलाकर सात संख्या। मिलान चिन्हों में एक, दो, तीन, चार और पाँच के जो प्रतीक होंगे वह आप यहाँ लिखे देख सकते हैं और इन्हीं पाँच चिन्हों का प्रयोग करके आप बड़ी सारी संख्याएँ लिख सकते हैं। जैसे यहाँ देख लीजिए, बारह को प्रतीक करने के लिए आप पहले पाँच बनाएँगे, फिर और पाँच बनाएँगे, अब कुल मिलाकर दस हो गई और पाँच जमा पाँच जमा दो और चाहिए, जिससे आप बारह को प्रतीक कर सकते हैं। इसी तरह आठ को प्रतीक करने के लिए पहले पाँच का मिलान चिन्ह बनाएँगे, फिर तीन और, सोलह के लिए तीन पाँच के मिलान चिन्ह बनाएँगे और एक, चौदह के लिए दो पाँच के मिलान चिन्ह और चार और। आंकड़ों के निरूपण के लिए मिलान चिन्हों की जगह चित्रालेख का प्रयोग भी किया जा सकता है। एक चित्रालेख में आंकड़ों को वस्तुओं, वस्तुओं के भागों या चित्रों के रूप में निरूपित किया जाता है। जैसे मान लीजिए आपको एक सारणी बनानी है जिसमें आपको यह आंकड़े प्रस्तुत करने हैं कि कितने विद्यार्थियों को कौन सा विषय सबसे पसंदीदा लगता है। इसकी सारणी में आप मिलान चिन्ह की जगह प्रत्येक छात्र को इस चित्र के द्वारा भी निरूपित कर सकते हैं। यानी मान लीजिए आपके पास यह आंकड़े हैं कि आपकी कक्षा में गणित पाँच छात्रों को पसंद है, विज्ञान चार, हिंदी दो और समाज विज्ञान चार को, तो इसे सारणी में निरूपित करने के लिए आप इस चित्र को एक छात्र के बराबर मानकर गणित के आगे पाँच ऐसे चित्र बना सकते हैं, फिर विज्ञान के आगे चार, हिंदी के आगे दो और समाज विज्ञान के आगे चार। इस सारणी को देखकर और यह पढ़कर कोई भी समझ जाएगा कि गणित में पाँच छात्र हैं, विज्ञान के लिए चार, हिंदी के लिए दो और समाज विज्ञान के लिए चार।
यदि आपने ध्यान दिया हो तो मैंने कहा था कि चित्रालेख में वस्तुओं या उनके भागों का प्रयोग करके आंकड़ों को निरूपित किया जाता है। यह इसलिए ज़रूरी है क्योंकि छोटे छोटे अंकों में तो जैसे चार, पाँच, सात में आप उतने चित्र बना सकते हैं, पर बड़े बड़े आंकड़ों में यह संभव नहीं है। जैसे मान लीजिए कि एक बागीचे में हर प्रकार के कितने फूल हैं, यह आपको चित्रालेख के द्वारा प्रस्तुत करना है। और आंकड़े कुछ इस प्रकार हैं कि अठासी गुलाब हैं, बहत्तर गेंदे हैं, बानवे सूरजमुखी, अस्सी हिबिस्कस और चौसठ गुलबहार हैं। अब इतने सारे चित्र बनाना तो संभव नहीं है। तो इस स्थिति में आप ऐसा कुछ कर सकते हैं कि एक चित्र जो मैंने यहाँ बनाया है, इसका प्रयोग करके 20 फूलों को प्रतीक कर सकते हैं। यदि किसी प्रकार के फूलों की संख्या 20 का गुणित नहीं है तो आप इस चित्र के भागों का प्रयोग कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं कि इस चित्र में फूल की पाँच पंक्तियाँ हैं। तो आप ऐसा कुछ मान सकते हैं कि यदि पाँच पंक्तियाँ 20 फूलों का प्रतीक हैं तो एक पंक्ति 20 बटा पाँच यानी चार फूलों का प्रतीक होगी। अर्थात जब हम एक पंक्ति हटा दें तो हम चार फूल हटा रहे हैं, यानी यह चिन्ह सोलह फूलों का प्रतीक होगा, यह बारह का, यह आठ का और यह चार फूलों का प्रतीक होगा। अब आप इन आंकड़ों को इस चित्रालेख द्वारा काफ़ी सरल तरह से निरूपित कर सकते हैं। जैसे यदि आप गेंदे में देखें तो तीन पूरे फूल हैं और एक जिसमें तीन पंक्तियाँ हैं, यानी कुल मिलाकर आप इतने फूल कह रहे हैं और यह बहत्तर के बराबर है। इसी तरह आप बाकियों को भी चेक कर सकते हैं। आइए अब मिलान चिन्ह और चित्रालेख से संबंधित एक प्रश्न देखते हैं। यहाँ हमें 50 विद्यार्थियों द्वारा एक टेस्ट में प्राप्त किए गए अंक दिए गए हैं और इन अंकों को हमें पहले मिलान चिन्हों का प्रयोग करके एक सरणी के रूप में व्यवस्थित करना है और उसके बाद ज्ञात करना है कितने विद्यार्थियों ने छह से अधिक अंक प्राप्त किए हैं और कितनों ने चार या उससे कम अंक। और दूसरा, हमें इन्हीं अंकों को एक चित्रलेख द्वारा निरूपित करना है। आइए अब इस प्रश्न को कैसे हल करना है वह देखते हैं। अब इन आंकड़ों को मिलान चिन्ह द्वारा निरूपित करने के लिए हम पहले एक ऐसी सारणी बना लेंगे और फिर अंकों को एक एक करके पढ़ते जाएँगे और उपयुक्त अंक के आगे चिन्ह बनाते जाएँगे। जैसे पहला है सात तो उसके आगे चिन्ह बनाया, फिर तीन, उसके आगे पाँच, उसके आगे। इसी तरह जब पाँच चिन्ह बनने हों तो पांचवा हम एक तिरछी रेखा खींचकर मिलान चिन्ह का प्रयोग करेंगे। इसी तरह सभी अंकों को गिनने पर।
यह प्राप्त होगा। अब इस सारणी में हमें हर अंक कितने विद्यार्थियों ने प्राप्त किया है, यह गिनने के लिए मिलान चिन्हों को ही गिनना है। जैसे शून्य अंक में एक ही चिन्ह है तो एक विद्यार्थी और छह अंक में पाँच जमा एक यानी छह विद्यार्थी। इसी तरह हम हर अंक के लिए विद्यार्थियों की संख्या प्राप्त कर सकते हैं। अब इस सारणी पर आधारित दो प्रश्न थे। पहला कि छह से अधिक अंक कितने विद्यार्थियों ने प्राप्त किया है? छह से अधिक में हमें सात, आठ, नौ और दस के विद्यार्थी गिनने हैं, यानी आठ जमा छः जमा ग्यारह जमा चार, कुल मिलाकर उनतीस विद्यार्थी। और दूसरा प्रश्न था कि चार या उससे कम अंक। ध्यान दीजिए कि चार या उससे कम में चार भी हमें गिनना है, यानी शून्य, एक, दो, तीन और चार वाले विद्यार्थी। मतलब एक जमा एक जमा दो जमा तीन जमा तीन, कुल मिलाकर दस विद्यार्थियों ने चार या उससे कम अंक प्राप्त किए हैं। प्रश्न का दूसरा भाग था कि इन्हीं आंकड़ों को एक चित्रालेख के द्वारा निरूपित कीजिए। उसके लिए पहले मैं एक ऐसी सारणी बना लूँगी और फिर मान लीजिए कि इस चित्र का प्रयोग करके मैं दो विद्यार्थियों को निरूपित करती हूँ। तो जैसे हमने देखा था कि चित्रों के भागों का भी उपयोग हो सकता है तो यह चित्र एक विद्यार्थी के बराबर होगा। यानी यहाँ पाँच विद्यार्थी निरूपित करने के लिए दो जमा दो जमा एक का प्रयोग होगा। सभी अंकों के लिए यह करने पर हमें ऐसा चित्रालेख प्राप्त होता है। इसी के साथ हमने प्रश्न को पूरा कर लिया। आंकड़ों का चित्रीय निरूपण करने के लिए दंड आलेखों का भी प्रयोग होता है। एक दंड आलेख में समान चौड़ाई के क्षैतिज या ऊर्ध्वाधर दंड खींचे जाते हैं और उनके बीच में समान दूरी रखी जाती है। जैसे जिस उदाहरण में आपने अलग अलग फूलों के प्रकारों की संख्या चित्रालेख द्वारा निरूपित की थी, उसको दंड आलेख द्वारा इस तरह प्रदर्शित किया जा सकता है। और इसमें आप देख सकते हैं कि प्रत्येक दंड की जो लंबाई है, वह उस फूल की संख्या को निरूपित कर रही है। यहाँ हर इकाई दस फूलों के बराबर है और इसको दंड आलेख का पैमाना कहा जाता है। दंड आलेख कुछ चीज़ों में आंकड़ों का निरूपण करने के लिए काफ़ी बेहतर है, जैसे इसको बनाने में कम समय लगता है, यह भी एक चित्रीय प्रतिनिधित्व है और इसे समझना काफ़ी सरल है।
आइए अब दंड आलेख से संबंधित एक प्रश्न करते हैं। इसमें आपको किसी स्कूल की एक विशेष कक्षा का दंड आलेख दिया है और आपको दिए गए प्रश्नों का उत्तर देना है। पहले आपको बताना है कि आलेख का पैमाना क्या है, फिर बताना है कि प्रत्येक वर्ष स्कूल में कितने नए विद्यार्थी आए हैं और क्या वर्ष 2003 में विद्यार्थियों की संख्या वर्ष 2000 के विद्यार्थियों की संख्या की दुगनी है। आइए अब इस प्रश्न का हल देखते हैं। पहला भाग था कि दंड आलेख का पैमाना बताइए। यहाँ आप देख सकते हैं कि एक इकाई लंबाई 10 विद्यार्थियों के बराबर है और यह इसका पैमाना है। दूसरा था कि हर वर्ष कितने नए विद्यार्थी आए, यह बताइए। दंडालेख के आधार पर आप देख सकते हैं कि वर्ष 2000 में 30 विद्यार्थी थे, 2001 में सैंतीस के आसपास, वर्ष 2002 में 46 और वर्ष 2003 में छप्पन के आसपास। हर वर्ष जो नए विद्यार्थी आए हैं, वे उस वर्ष की संख्या और पिछले वर्ष की संख्या के बीच का जो फर्क है उसके बराबर है। यानी 2001 में सात नए विद्यार्थी आए, 2002 में नौ नए विद्यार्थी आए और 2003 में 10 नए विद्यार्थी आए। प्रश्न का तीसरा भाग था कि क्या वर्ष 2003 में विद्यार्थियों की संख्या वर्ष 2000 के विद्यार्थियों की संख्या की दोगुनी है? आप देख सकते हैं कि वर्ष 2000 में 30 विद्यार्थी थे, जिसका दोगुना होता है 60 और यह 2003 की संख्या छप्पन के बराबर नहीं है, यानी इस भाग का उत्तर है ना। इस तरह आप दंडालेख से संबंधित प्रश्न हल कर सकते हैं। इसी के साथ हमारा आज का विषय समाप्त होता है। अब एक बार देख लेते हैं हमने क्या क्या सीखा। पहले हमने आंकड़ों का अभिलेखन और उसे किस प्रकार और सरल बनाया जा सकता है वह सीखा। फिर आंकड़ों का संगठन और उसको मिलान चिन्ह, चित्रालेख और दंड आलेखों द्वारा निरूपित करना जाना और फिर उनसे संबंधित उदाहरण कैसे हल करने हैं वह देखा। दोस्तों, यह हमारा एक नया सेक्शन है जिसमें हम आपकी अंग्रेजी की शब्दावली में कुछ नए शब्द जोड़ने का प्रयास कर रहे हैं। तो आज का पहला शब्द है इकोनॉमी, जिसका अंग्रेजी में मतलब है the state of a country or region in terms of the production and consumption of goods and services and the supply of money, यानी अर्थव्यवस्था। और दूसरा शब्द है excitement, a feeling of great enthusiasm and eagerness, यानी उत्साह। आशा करती हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई और इससे आपकी कुछ मदद हुई। इस कोरोना के समय सुरक्षित रहें और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।